Saath nibhana Saathiya.
हे कृष्ण भगवान, मुझे तो विश्वास ही नहीं हो रहा है कोई औरत इस हद तक ओछी हरकत कर सकती है। राधा ने अपनी सारी हदें पार कर ली है। मोटा भाभी, बस आप अपना ख्याल रखिए और जल्द से जल्द आप लोग घर पहुंचिए। जय श्री कृष्ण।
काकी जी इतना मत घबराइए, सब ठीक हो जाएगा।
लगता ये राधा ही होगी। जय श्री कृष्ण जी। कहिए, आप सब कौन हैं?
जी मैं फोटोग्राफर हूँ, मुझे फोटोशूट के लिए बुलाया गया है।
क्षमा चाहती हूँ, पर आपको बुलाया किसने?
मैंने बुलाया है। काकी सासू, आप इतना हैरान क्यों हो रही हैं? आइए सुरेखा जी, आप लोग भी।
राधा, अब ये कौन सी नई नौटंकी है?
ये नाटक नहीं है काकी सासू, ये बिल्कुल सच है। आज मेरा फोटोशूट होने वाला है और मुझे तैयार करने के लिए ये आई है। सुरेखा जी आइए, आप लोग अपना सेटअप लगा लीजिए, तब तक मैं तैयार होकर आती हूँ।
रुक जाओ।
भाभी बैठिए, आप ठीक है ना?
राधा, ये फोटोशूट किस लिए?
गोपी बहन, मैंने सोचा ना एक नया कारोबार शुरू करूं। मेरा मतलब है नया तो नहीं, पर पुराने वाले कोई नए तरीके से शुरू कर। मेरा मतलब है आचार का कारोबार।
ये क्या अनाप शनाप बके जा रही हो तुम? और ये बात तुम भी अच्छी तरह से जानती हो, आचार का कारोबार हम पहले से करते आए हैं।
हाँ हाँ, मैं जानती हूँ काकी सासू, पर आगे से ना वही आचार राधा आचार के नाम से जाना जाएगा।
खबरदार राधा, ऐसे करने के बारे में अगर सोचा भी तो।
एक बात ध्यान रखना, आचार का कारोबार राशि बहन के नाम पे था, है और रहेगा। किसी भी कीमत पर यह नाम नहीं बदलेगा, समझी?
गोपी बहन वो कहते हैं ना, रात गई सो बात गई। वैसे भी राशि बहन तो अब इस दुनिया में नहीं है, राशि बहन तो मर गई।
राधा।
और मुझे तो ये बात अटपटी लगी कि नाम राशि बहन का और फोटो गोपी बहन का, इसलिए मैंने सोचा क्यों ना इस बार आचार पर नाम भी मेरा हो और फोटो भी मेरी। आप चलिए मेरे साथ। वैसे एक बात ना आप लोग कान खोलकर सुन लो, अगर किसी ने भी इस आचार के कारोबार को मेरे नाम पर होने में अड़ंगा लगाया ना, तो ये चिट्ठी ना मैं सीधे पुलिस को दे दूंगी, जो मेरी सासू माँ ने मुझे साइन करके दी है। फिर ना आप सब लोग जेल की हवा खाना। आप आइए,
मैडम अचार के लिए है ना, तो आप ये मॉडल वाले पोज क्यों दे रही हैं?
आप अपना मुंह बंद रखिए और मैं जैसा कह रही हूँ ना वैसा ही करिए।
आज के लिए हो गया ma'am, okay thank you, pack up.
चल, फोटोशूट तो खत्म हो गया, अब बस आचार के कारोबार की धमाकेदार शुरुआत। पर उससे पहले वो
जय श्री कृष्णा।
जय श्री कृष्णा। भावेश जी आप आइए।
जी
भावेश भाई आप यहाँ कैसे?
जी, आप ही के यहाँ से तो मुझे कॉल आया था एडवांस के लिए।
एडवांस के लिए? किस चीज का?
फोन मैंने ही तो किया था आपको।
आप कौन?
मैं आचार के कारोबार की नई मालकिन। आप इतना मत सोचिए, आचार वही रहेगा, सिर्फ उसका नाम बदल जाएगा। मेरा मतलब है राशि अचार की जगह राधा अचार, और वो भी कम कीमत पर।
लेकिन ये सब चेंजेस क्यों?
नाम बदलने पर खरीदने वाले उसके तरफ आकर्षित होते। ऐसे पब्लिक भी ना पुराना नाम सुन सुनकर बोर हो गई।
नहीं परिधि, इस वक्त कुछ नहीं।
राशि अचार पूरे राजकोट में घर घर में लोकप्रिय है।
तो उसमें कौन सी बड़ी बात है? ये अचार भी तो मोदियों की प्रोडक्ट है। बस यही अचार पहले से 20 रुपया सस्ता मिलेगा। क्वालिटी की चिंता आप मत करिए, ये अचार ना मोदियों की रसोई में ही तैयार होगा और ये बात हम कस्टमर्स तक भी पहुंचा देंगे एक बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके।
अरे वाह, ये तो अच्छी बात है। फिर मैं आपको एक बड़ा ऑर्डर देता हूँ।
हाँ हाँ, लेकिन उसके लिए मुझे 1 लाख का एडवांस चाहिए।
हाँ हाँ, वो मैं अपने साथ ही लेकर आया हूँ। वैसे अचार कब तक मिल जाएगा?
कल ही।
ठीक है, चलिए, जय श्री कृष्ण।
कल के लिए ना अचार तैयार हो जाना चाहिए।
नहीं राधा, तुझे अचार का कारोबार करने का इतना ही शौक है ना, तो अचार तो खुद से बना। और एक बात याद रखना, राशि बेन के नाम से जो अचार बिकता आ रहा है वो राशि बेन के नाम से और उसी पैकेजिंग के साथ बिकता रहेगा।
अगर आप लोगों को अचार नहीं बनाना ना तो कोई बात, लेकिन हाँ, जेल में चक्की पीसने के लिए आप लोग तैयार रहना। गोपी बहन, आपने ये चिट्ठी तो फाड़ दी, लेकिन आपको मालूम है ना उस घटना के बहुत सारे चश्मदीद गवाह अभी मेरे हक में ही गवाही देंगे। आपको तो मालूम ही होगा, क्यों? आप भी तो हॉस्पिटल में थी ना।
ठीक है, जा, तुझे जो करना है कर, अभी जा, अभी जाकर हम सबके ऊपर तू केस कर।
लेकिन एक बात बता, तू केस करने के लिए पैसे कहाँ से लाएगी? और अगर तू पैसे ले भी आई तो ये मत भूल राधा कि हम मोदी से तेरे पुराने सारे रिकॉर्ड खुलवा कर हम फिर से ये साबित कर देंगे कि तू पागल है, और फिर से तू पहुंच जाएगी उसी पागल खाने। एक घड़ी घड़ी धमकी देना बंद कर और जाकर अपना अचार बना, क्योंकि तूने तो एडवांस ले लिया है। और अगर समय पर तूने अचार की डिलीवरी नहीं दी तो धोखाधड़ी के केस में तू जेल भी जा सकती है।
आपको क्या लगता है गोपी, मुझे अचार बनाना नहीं आता? आपके 8 साल के गैरहाजिरी में ना इस घर में मैं थी और मुझे अचार बनाने की विधि बहुत अच्छे से मालूम है। अब तो बस देखती जाना कैसे मैं सस्ते दाम में अचार बेचकर आपके उस राशि अचार के कारोबार को बैठा दूंगी। और फिर तो मेरे पास आप लोगों के खिलाफ केस लड़ने के लिए पैसे भी होंगे। क्यों?
देखते हैं।
आप भी देख लें।
Saath nibhana saathiya.
आपके मनोरंजन पर अब नहीं लगेगा कोई ब्रेक। StarPlus के बेहतरीन शोज देखने के लिए लाइक, शेयर और Subscribe करें StarPlus YouTube page को।